हेलो छात्रों, आज हम इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के 20 vvi objective questions बताने वाले हैं, जो इस बार के मैट्रिक एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और बीसों में से बीसों objective questions को एकदम मुँह ज़बानी रट लीजिएगा, क्योंकि इस बार यहीं से प्रश्न उठाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर पहला प्रश्न देख सकते हैं, ये पहला प्रश्न एन सी ई आर टी का है, पहला ही नहीं बल्कि हर क्वेश्चन एन सी ई आर टी का है। पहला क्वेश्चन है, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? तो ऑस्ट्रिया होगा। क्या होगा? पहला का आंसर सी नंबर होगा ऑस्ट्रिया। जबकि दूसरा नंबर क्वेश्चन है, काउंट काबोर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया? तो दूसरा का आंसर होगा प्रधानमंत्री। देखिए प्रधानमंत्री है कि नहीं है? प्रधानमंत्री जी यहाँ पर सी नंबर में है, तो सी नंबर वाला आपका प्रधानमंत्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो तीन नंबर, तीन नंबर क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, कंफ्यूज मत होना। रूस में जार का अर्थ क्या होता है? तो रूस में जार का अर्थ होता है रूस का सम्राट होता है, समांत नहीं, रूस का सम्राट होता है। इस पर आप टिक मत लगाना क्योंकि यह भी इसी से रिलेटेड देखिए है कि नहीं। अगला क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ? तो कार्ल मार्क्स का जन्म मई 1818 ईस्वी में जर्मनी में हुआ था। और कार्ल मार्क्स का मतलब कि शादी जेनी नामक युवती के साथ हुआ था। आंसर आपका ये बी नंबर वाला हो जाएगा, ठीक है, याद रखो। अगला क्वेश्चन है, वल्लभ भाई पटेल को सरदार सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन द्वारा दी गई थी? तो बारदोली, बारदोली किसान आंदोलन के द्वारा दी गई थी। आंसर ए नंबर होगा। अब देखो अगला क्वेश्चन है, रंपा विद्रोह कब हुआ? रंपा विद्रोह कब हुआ? छठा नंबर क्वेश्चन है। तो जिस वर्ष लखनऊ समझौता हुआ था उसी वर्ष लख रंपा विद्रोह हुआ था, यानी कि 1916 ईस्वी में। अब देखो लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कब लागू हुई? लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा उन्नीस अठारह सौ सत्तर ईस्वी में लागू हुई थी। जबकि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ? आठ नंबर क्वेश्चन है, तो आठ का आंसर सी नंबर उन्नीस सौ चौवालीस में। इसका तो आंसर उन्नीस सौ चौवालीस हो जाएगा, ये तो कन्फर्म है, ठीक है, तो याद रखना। अगला क्वेश्चन देखो नौ नंबर, रूसो कहाँ का दार्शनिक था? रूसो, तो रूस से आप मत समझिएगा कि रूसो रूस का दार्शनिक था, रूसो फ्रांस का दार्शनिक था। आंसर आप लोग का ए नंबर होगा। मेजनी का संबंध किस संगठन से था? तो मेजनी का संबंध कार्बोनरी संगठन के साथ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो पुनः पूर्ति योग्य हो जाएगा ये बी नंबर वाला, ठीक है। अगला देखो, तट रेखा से कितने किमी क्षेत्र की सीमा पर तक आर्थिक क्षेत्र कहलाते हैं? तो दो सौ नैन, दो सौ सौ किलोमीटर या फिर दो सौ किलोमीटर, तो दो सौ किलोमीटर होगा। बारह का आंसर बी नंबर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? तो पंडित नेहरू ने कहा था। आंसर इसका डी नंबर होगा। तेरह का आंसर डी नंबर होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा। अब देखो, कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है? तो जब जो सबसे ज़्यादा होगा आप उसी पर टिक लगाइएगा। सबसे ज़्यादा जो जहाँ पर दिखेगा ना, आप वहीं पर फटाक से टिक लगा दीजिएगा। सबसे ज़्यादा यहाँ पर सी नंबर में है तो सी नंबर होगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा ऐसे में अभी तो इससे भी ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन जो ज़्यादा है उसी पर टिक लगाएंगे। भारत का भारत का सबसे बड़ा जूट उत्पादक वाला राज्य कौन है? जूट उत्पादक वाला राज्य सबसे बड़ा कौन है भारत में? तो ये नंबर होगा पश्चिम बंगाल। क्या होगा? पश्चिम बंगाल है कि क्या है? ए नंबर होगा कि बी नंबर होगा? जल्दी से कमेंट करो। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जो क्वेश्चन है ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जूट में कौन सा है? ये ना मतलब कोई जूट वाला उत्पादक राज्य, तो क्या होगा? पश्चिम बंगाल ना होगा। बिल्कुल बहुत बढ़िया, पश्चिम बंगाल बहुत बढ़िया, ठीक है। आंसर क्या होगा? ए नंबर। अगला देखो, निम्नलिखित में कौन खरीफ खरीफ खर, खरीफ खरीफ फसल पूछा। खरीफ फसल, खरीफ यहाँ पर फ होना चाहिए, तो खरीफ फसल यहाँ पर चावल हो जाएगा आपका। खरीफ फसल क्या होगा? चावल होगा, ठीक है। पक्की सड़क की दृष्टि, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो महाराष्ट्र हो जाएगा, ठीक है, ये तो सभी को पता होगा, महाराष्ट्र, ठीक है। अब देखो, निम्नलिखित में कौन सड़कों का एक मार्ग नहीं है? निम्नलिखित में कौन सड़कों का एक मार्ग नहीं है? तो पूरब एशिया, पूरब एशिया गलियारा, ये ए नंबर वाला हो जाएगा, ठीक है। अब देखो उन्नीस नंबर क्वेश्चन, पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो हाजीपुर में है। कहाँ पर है? हाजीपुर में, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन, बिहार की सीमा से रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? बिहार की सीमा से रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो बीस का सही उत्तर ए नंबर होगा, छः हज़ार दो सौ दो सौ तिरासी किलोमीटर। आंसर क्या होगा? छः नंबर का ए नंबर होगा, ठीक है। तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ना प्यारे बच्चों, तो वीडियो को लाइक कर दो और आने वाला वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, ताकि आए, जब अगला वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल जाएगा। और डेली शाम छः बजे इस चैनल पर लाइव क्लास चलाते हैं। अगर आप लोग लाइव क्लास अटेंड नहीं करते होंगे तो छः बजे लाइव क्लास अटेंड जरूर कर लीजिएगा सभी छात्र। और हमारे सेकेंड चैनल की मदद से आप लोग सुबह साढ़े पाँच बजे और शाम आठ बजे से नाश्ता करने के बाद क्लास उस पर हम कराते हैं, ठीक है। तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक हम दे रखा है सेकंड चैनल का, ठीक है। थैंक यू, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।